हेलो दोस्तों, आज के इस video में मैं बात करने वाला हूं कि आप अपने Gmail account का password किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले अपना जीमेल ओपन कर लेना होगा, ठीक है। मैंने दोस्तों यहाँ पर जीमेल पर क्लिक कर दिया है और ये मेरा जीमेल ओपन हो चुका है। अब मान के चलिए मेरी ये जो email आईडी लॉगिन है, मेरे को इसी का password change करना है, ठीक है। तो ये कॉर्नर में आपको लोगो दिख रहा है, इस पर आप सबसे पहले क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, मैनेज योर गूगल अकाउंट, ठीक है। इस पर आप क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों मैनेज योर गूगल अकाउंट पर मैंने क्लिक कर दिया है। अभी आपको कुछ इंटरफेस खुलेगा, ठीक है। तो देखिए कुछ इस टाइप का इंटरफेस यहाँ पर खुल के आ गया है, ठीक है। आप यहाँ से आप गेट स्टार्टेड, गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देंगे तो आपको ऊपर में कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ से home, personal information, data and privacy, ठीक है। और यहीं आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिक्योरिटी का, ठीक है। आप सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में दोस्तों एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा signing in to Google, signing in to Google. इसके बाद में इसके नीचे लिखा हुआ है password, ठीक है। इसमें दिखा रहा है कि लास्ट चेंज्ड मई फाइव दो हज़ार इक्कीस, यानी इससे पहले जो password change किया है वो पाँच मई 2021 को मैंने चेंज किया है, ठीक है। तो इस password वाले, password वाले ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पर कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुलेगा। ये पूछ रहा है to continue first verify that's you, पहले आप वेरीफाई करिए कि क्या आप ही हो। तो इसके लिए मेरे को सबसे पहले अपना पुराना password यहाँ पर डालना पड़ेगा, ठीक है। ये जो बॉक्स दिख रहा है इसमें सबसे पहले मेरे को पुराना password डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ अपना पुराना password डाल देता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना पुराना password फिल कर दिया है और ये नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है दोस्तों इस पर मैंने क्लिक कर दिया है, ठीक है। तो देखिए अब ये कह रहा है कि आप न्यू password सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर नया password अपना फिल कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं दोस्तों जो नया password मेरे को सेलेक्ट करना था मैंने यहाँ पर दोनों जगह फिल कर दिया है। अब आपको एक चेंज password वाला ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, इस पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये देखिए योर password है चेंज्ड, नीचे लिखा हुआ आ रहा है, आप ऊपर देख सकते हैं password change सक्सेसफुली। दोस्तों मैंने अपने जीमेल का password change कर दिया है। दोस्तों कैसी लगी आपको ये video? अगर video अच्छी लगी तो video को लाइक करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।